नमस्कार दोस्तों, आज बात करने वाला हूँ लेट फीस और penalty ऑन ITR के बारे में। हाँ जी दोस्तों, ITR अगर आप लेट फाइल करते हैं तो उसके ऊपर क्या लेट फीस लगेगी, क्या penalty लगेगी, क्या आप लॉस को carryforward कर सकते हो, क्या इंटरेस्ट देना पड़ेगा, क्या रिफंड टाइमली मिलेगा या नहीं मिलेगा, बहुत कुछ सीखने को आपको मिलेगा इस वीडियो के अंदर। चलिए समझेंगे डिटेल में स्टेप बाय स्टेप। उससे पहले बताना चाहूँगा, जो भी भाई बंधु मेरे चैनल पर पहली बार है, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए ताकि इस तरह का कंटेंट आपको मिलता रहे। तो दोस्तों सबसे पहले समझते हैं लेट फीस के बारे में। तो देखो दोस्तों, अगर आपकी इनकम ढाई लाख से कम है तो उस केस में कोई लेट फीस नहीं देना। ढाई लाख की इनकम ये बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट होती है, ठीक है। अगर इससे कम है तो कोई भी लेट फीस नहीं देना होगा अगर आपकी टोटल इनकम ढाई लाख से कम है। और अगर आपकी टोटल इनकम ढाई लाख से पाँच लाख के बीच में है तो उस केस में हज़ार रुपये की लेट फीस लगेगी अगर आप लेट ITR फाइल करते हैं। लेट ITR का मतलब इकतीस जुलाई की ड्यू डेट होती है। अगर इकतीस जुलाई की ड्यू डेट को मिस कर दिया है, उसके बाद फाइल कर रहे हो आप, तो हज़ार रुपये की लेट फीस लगेगी, पाँच से ढाई के बीच होती है तो, ठीक है। और अगर आपकी इनकम पाँच लाख से ज़्यादा है तो ये लेट फीस बढ़ जाती है, उस केस में लेट फीस पाँच हज़ार रुपये लगती है अगर आपकी टोटल इनकम पाँच लाख से ज़्यादा हो जाती है तो। मतलब कि इकतीस जुलाई के टाइम को मिस कर दिया, टाइमली ITR फाइल नहीं किया, आपकी इनकम पाँच लाख से ज़्यादा है तो पाँच हज़ार की लेट फीस, ढाई से पाँच के बीच है तो हज़ार रुपये की, और ढाई से कम है तो कोई भी लेट फीस नहीं देना होगा। उस केस में आप बिना लेट के फीस के भी फाइल कर सकते हो। अभी हम समझते हैं इंटरेस्ट के प्रोविज़न के बारे में। अगर आप लेट ITR फाइल करें तो आपके ऊपर इंटरेस्ट भी एप्लीकेबल होगा और ये लगेगा एक परसेंट हर महीने का। जो भी टैक्स ड्यू होगा उसके ऊपर एक परसेंट पर मंथ के हिसाब से इंटरेस्ट लग जाएगा। मतलब लेट फीस जो लगेगी वो तो लगेगी लगेगी, साथ ही साथ इंटरेस्ट भी आपका लग जाएगा अगर टैक्स ड्यू बन गया तो। मान लो टैक्स बना आपका, तो टैक्स में penalty पाँच हज़ार की अलग से जुड़ गई और जो भी टैक्स बना उसका एक परसेंट इंटरेस्ट भी जुड़ गया, तो नुकसान बहुत ज़्यादा होगा आपको, लेट फीस और इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा। एक और प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी आपको, आप लॉस को carryforward नहीं कर सकते। business लॉस हो, आप share trading करते हो, जैसे शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन हो या लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हो, उसके अंदर आपको लॉस हुआ है, ठीक है, share की trading करी है आपने, उसमें लॉस हुआ है, तो लॉस को आप carryforward नहीं कर सकते, चाहे एफ एंड ओ का लॉस हो, चाहे शॉर्ट टर्म का लॉस हो, चाहे लॉन्ग टर्म का लॉस हो, चाहे इंट्राडे का लॉस हो, या फिर नॉर्मल business इनकम हो उसका लॉस हो, उसको आप carryforward नहीं कर सकते। तो ये भी एक नुकसान ही है। मान लो हैवी लॉस हो गया तो आप फ्यूचर ईयर में उसे carryforward ही नहीं कर सकते, उसका बेनिफिट ही नहीं ले सकते।
इकतीस जुलाई के टाइम को मिस कर दिया तो लॉस भी नहीं मिलेगा आपको। साथ ही साथ अगर आप लेट फाइल करते हो तो रिफ़ंड में भी इशू आता है, आपको रिफ़ंड लेट मिलता है। इसका मतलब टाइम से ITR फाइल करने के बहुत सारे बेनिफिट है। लेट फाइल करने पे यह आपको penalty और लेट फीस के रूप में भुगतना पड़ेगा। लॉस नहीं ले सकते, रिफ़ंड लेट मिलेगा, इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा और लेट फीस जो लगेगी वो लगेगी। तो समझ गए दोस्तों, ये था एक कमाल का कंटेंट जो मैं आपके सामने लेकर आया। वीडियो कैसे लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।